Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे एंड उम्मीद ये भी करता हूं कि यार आप लोग का जो दिवाली होगा वो बहुत बेहतरीन तरीके से आपने एंजॉय किया होगा। जी हाँ दोस्तों, दिवाली कंप्लीट हो चुका है। एक स्ट्रैटेजी वीडियो वैकेशंस के लिए मैंने डाला हुआ है JR Tutorials के ऊपर, आप जाके वीडियो सेक्शन में चेक कर लेना, बहुत मजा आएगा। टाइम टेबल पूरा बताया हुआ है उसमें। और उम्मीद करता हूं कि यार अभी एक दिवाली तो कंप्लीट हो गया और आप लोग अपने पढ़ाई पे वापस से फोकस करोगे, वापस से फोकस हो जाओगे। तो बेहतरीन तरीके से पढ़ाई करते रहना। All the very best for your board exam, क्योंकि यार दसवीं बोर्ड वालों आपके लिए तो पूरा सिलेबस पहले से हमारा कंप्लीटेड है। आप लोग पढ़ाई तो करते रहो, लेकिन जो न्यू बैच है ना हमारा, जो डिजिटल बोर्ड के साथ हम लोग जो पढ़ा रहे हैं, उसमें भी रेगुलर तरीके से वीडियोस आ रहे हैं। आप देख सकते हो कि चैप्टर थ्री चल रहा है ज्योमेट्री का, ठीक है। तो बस इतना बोलूंगा, कीप स्टडिंग हार्ड, बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाई करते रहो। और 2022-23 का जो बोर्ड एग्जाम है ना, ये आप लोग के लिए ही है। 90% 95% आप लोग ला सकते हो, बस अपने आप पे भरोसा रखना और मेहनत करते रहना, ठीक है। साथ ही में अगर आपने मुझे Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो जरूर से फॉलो कर सकते हो, ये मेरा आईडी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, ठीक है। चलो शुरुआत करते हैं वीडियो की। तो हमें आज पढ़ना है टेंथ स्टैंडर्ड के लिए जो मैथ्स पार्ट टू यानी ज्योमेट्री जिसको हम लोग बोलते हैं, उसका Circle चैप्टर चल रहा था और आज लाए हैं लेक्चर नंबर एट इस चैप्टर का, और इसमें स्टार्ट करने जा रहे हैं एक प्रैक्टिस सेट जिसका नाम है थ्री पॉइंट फोर। अब ये जो प्रैक्टिस सेट है ये टोटली बेसिक इसके ऊपर, जो हमने बहुत सारे इंस्क्राइब एंगल थ्योरम पढ़े थे उसके ऊपर, साथ ही में आ, कुछ हमने फिनोमिनन देखा था कि जिसमें किस प्रकार आर्क सबटेंड होता है, आर्क का फॉर्मेशन होता है, उसका एंगल किस प्रकार से निकाला जाता है वो, और साथ ही में साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल हमने पढ़ा था, उसी के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन है इस प्रैक्टिस सेट के अंदर। तो देखा जाए तो इस प्रैक्टिस सेट में लगभग आठ से नौ एग्जाम्पल है, लेकिन आज हम लोग सिर्फ चार एग्जाम्पल कराने वाले हैं जो कि बड़े बड़े एग्जाम्पल्स है। ध्यान से देखना, अच्छी तरीके से अगर आप पढ़ाई करोगे तो ये जो भी प्रैक्टिस सेट है ये भी आपको इजी लगेगा। लोग बोलते हैं कि ये जो प्रैक्टिस सेट नंबर थ्री पॉइंट फोर है पता नहीं क्यों बोलते हैं हार्ड है, लेकिन मैं आपको बोलना चाहूंगा कि कुछ भी हार्ड नहीं, अगर आप मेहनत करते रहोगे ना तो बहुत ईजी लगने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो क्या है, सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि हम लोग स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर वन से। This is the question number one of practice set three point four. चलिए आ जाते हैं टॉपिक पे। तो यहां पे देखो क्वेश्चन कैसा पूछा हुआ है। एक फिगर आपको दिख रहा है, this is the figure, ठीक है। अब ये फिगर में आपको दिख रहा होगा कि यहां पे लेंथ कॉर्ड एबी दिया हुआ है और ये एबी को बोला है it is equal to the radius, मतलब ये जो एबी है ना ये रेडियस के बराबर है, ऐसा उन्होंने बोल के रखा है। साथ ही में ये आपको दिख रहा होगा कि क्वेश्चन पूछा हुआ है कि एंगल एओबी आपको निकालना है। सबसे पहले ये वाला एंगल निकालना है, एंगल एओबी निकाल सकते हैं, करेक्ट निकाल सकते हैं, लेकिन उसके पहले अगर मैं ध्यान से देखूंगा तो यहां पे क्लियरली दिख रहा है हम लोग को कि this is the centre O, centre O से लेके ए मेरा रेडियस है और सेंटर ओ से लेके बी भी मेरा रेडियस है। तो ओ ए जो होगा वो ओ बी के बराबर होगा and that will be equal to किसका, रेडियस। ये क्या होगा, रेडियस होगा। लेकिन एक और चीज बोल के रखा है इन्होंने कि मेरा ए बी जो पार्ट है ना, ये जो मेरा सेगमेंट ए बी है, ये जो ए बी दिख रहा है आपको, ये भी रेडियस ही है, ये भी रेडियस के बराबर है, is equal to radius. तो मैं क्या बोल सकता हूं कि ये अगर आप ध्यान से देखोगे, अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये मेरा ओ ए मेरा रेडियस है O O B भी रेडियस है और ये जो ए बी है ये भी रेडियस है। तो तीनों अगर रेडियस है मतलब ये तीनों के तीनों का जो लेंथ होगा वो सेम होगा। और अगर कोई भी ट्रायंगल के अंदर तीनों के तीनों का लेंथ अगर सेम होता है तो उस ट्रायंगल को हम लोग बोलते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं दोस्तों कि ये जो ट्रायंगल है देयरफॉर, जिसका ट्रायंगल का नाम क्या है ओ ए बी, तो मतलब ये ट्रायंगल का नाम है ओ ए बी, ये ट्रायंगल जो है therefore this triangle O A B is a is a is a equilateral triangle, ऐसा मैं बोल सकता हूं, इज अ इक्विलैटरल ट्रायंगल, ऐसा मैं बोल सकता हूं, करेक्ट है, बोल सकता हूं कि नहीं बोल सकता हूं? It is equilateral triangle. और इक्विलैटरल ट्रायंगल होने की वजह से हम एक एक चीज और जानते हैं कि जब इक्विलैटरल ट्रायंगल होता है तो उसके जो तीनों एंगल होते हैं, चाहे ये एंगल हो, चाहे ये एंगल हो, चाहे ये एंगल हो, ये तीनों के तीनों एंगल जो होते हैं वो होता है 60 डिग्री ईच, मतलब हर एक का एंगल 60 डिग्री होता है। तो हमें तो एक्चुअली एओबी निकालना है ना, मतलब ये वाला एंगल निकालना है एओबी। तो मुझे एक बात बताओ, एओबी भी कितना होगा कि हम लोग बोल सकते हैं कि देयरफॉर एंगल एओबी जो होगा वो होगा 60 डिग्री। क्यों 60 डिग्री होगा, रीजन क्या बोल सकते हो, because of equilateral angles of equilateral triangle, angles of equilateral triangle, ये रीजन आप बता सकते हो, करेक्ट है, समझ में आ रहा है। तो ये हो गया पहला क्वेश्चन का सॉल्यूशन, कितना इजी तरीके से आ गया पहला। सेकंड पूछा है एंगल एसीबी निकालो, इसको रफ करो पहले, ये जो है इसको रफ कर देता हूं। अब पूछा है एसीबी निकालो, किधर दिख रहा है आपको एंगल एसीबी, ये वाला एंगल ऊपर वाला दिख रहा है, ये जो एंगल दिख रहा है एसीबी, ये निकालना है आपको। अब ये कैसे निकालोगे, तो थोड़ा सा दिमाग यहां पे भी लगाना पड़ेगा। देखो जो हमने पढ़ा है ना अभी तक, इसके पहले जो भी हमने पढ़ के रख लिया है दोस्तों, यही सब चीजें होती हैं जो हमने कॉन्सेप्ट आपको पढ़ा है। अगर आपको कॉन्सेप्ट दिमाग में है तो ये सब एग्जांपल्स आपको बहुत ज्यादा सिंपल लगेगा, बहुत चिंदी लगेगा। हमारे लैंग्वेज में हम बोलते हैं यार एकदम नल्ला एग्जांपल, एकदम चिंदी एग्जांपल है, कुछ है ही नहीं इसमें, ठीक है। तो एकदम इजी तरीके से इसको सॉल्व करना है। तो सबसे पहले हम लोग इसको बताएंगे कि एंगल जो है एसीबी, अगर आप देख पा रहे हो ये एंगल एसीबी जो है, देखो ध्यान से, मेजरमेंट ऑफ एंगल एसीबी जो है ये एक्चुअल में क्या होगा, ये एसीबी होगा। अगर आप ध्यान से देख पा रहे हो और आपने इसके पहले का लेक्चर देखा जिसमें मैंने प्रॉपर्टी एक्सप्लेन किया था, तो एक प्रॉपर्टी है हमारा कि एंगल एसीबी, मतलब जब भी कोई एंगल इस प्रकार सबटेंड करता है तो उसके सेंटर की तरफ जो एंगल बन रहा है और उसका जो एंगल होगा वो इसके बराबर होगा, मतलब हाफ के बराबर होगा। तो यहां पे जो मेजरमेंट ऑफ एंगल एसीबी जो होगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा दोस्तों, measurement of angle ACB will be the half of measurement of half of measurement of this angle जो हमने निकाला है, तो दैट इज एंगल एओबी। और ऐसा क्यों हुआ, रीजन क्या है, रीजन हम लोग क्या बोल सकते हैं कि measure of angle subtended by arc, measure of angle subtended subtended by arc subtended by arc is half of the is half of the measure of angle measure of angle subtended by arc Measurement of angle subtended, देखो बहुत कचरा लिख दिया मैंने यहाँ पे, लेकिन बहुत बड़ा है उसका, अ, reason, subtended by arc at centre, at centre. इसको मैं वापस से एक्सप्लेन करता हूँ, देखो ध्यान से इसको समझो क्या बता रहा हूँ मैं। इसको थोड़ा सा मैं साइड में खींचता हूँ, तो थोड़ा सा मैं साइड में खींच रहा हूँ, यहाँ पे खींच रहा हूँ, ठीक है। अब देखो, देखो क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं मैं कि, कि जब भी इस प्रकार का एंगल आपको बन रहा हो दिख रहा है, तो उसके सेंटर की तरफ जो एंगल बनता है, that is क्या बोल रहा है यहाँ पे कि measure of angle subtended by arc. तो ये आर्क जो है इसके सबटेंडेड में ये एंगल है, तो अगर मुझे इसका मेजरमेंट निकालना है तो वो क्या होगा, is equal to half of this angle जो सेंटर पे होता है। ये हमारा रूल है जो हमने पढ़ा हुआ है पहले से। तो सिंपली क्या हो जाएगा कि मेजर ऑफ एंगल एसीबी जो होगा वो हाफ ऑफ एंगल एओबी हो जाएगा। तो इसका मतलब सीधा सीधा हम लोग क्या लिख सकते हैं कि जो मेजरमेंट ऑफ एंगल एसीबी जो हमें चाहिए वो कितना हो जाएगा, हाफ ऑफ this AOB. AOB अभी अभी निकाला मैंने 60 डिग्री, तो हाफ ऑफ 60 डिग्री, तो देयरफॉर आपका मेजरमेंट ऑफ एंगल एसीबी जो है वो आ गया 30 डिग्री। ये हम लोग को चाहिए था, ये आ गया दूसरे क्वेश्चन का आंसर। एसीबी जो हमें पूछा था, यह इसका आंसर भी हमने निकाल लिया, ये वाले का आंसर भी आ गया, कितना आ गया, 30 डिग्री आ गया। समझ में आ गया, क्लियर है, बहुत इजी एग्जाम्पल्स है। चलो अब यहाँ पे हम लोग अगले एग्जाम्पल की तरफ जाते हैं। अगला एग्जाम्पल क्या है, आर्क एबी का वैल्यू निकालने बोल रहा है। ये जो एबी दिख रहा है इसका वैल्यू निकालना है। अब मुझे ये बताओ एबी कैसे निकालोगे, थोड़ा सा ध्यान दो। थर्ड वन, तीसरा में करना है। एबी क्या है, यहाँ पे आर्क है। आर्क एबी जो होगा वो किसके बराबर होगा, थोड़ा सा दिमाग लगाओ। आर्क जो एबी होगा वो किसके बराबर होगा, बहुत ज्यादा सिंपल सा एक्सप्लेनेशन है इसका, ठीक है। आर्क जो एबी होगा किसके बराबर होगा, ये जो एबी है उसके आर्क का सबटेंडेड एंगल कौन सा है, this one, that is this part AOB. तो मैं क्या बोल सकता हूं कि measurement of arc AB is nothing but is equal to measurement of angle AOB, क्योंकि हम एक चीज जानते हैं कि जो भी आर्क उस एंगल पे सबटेंड होता है वो इक्वल होता है। ये हमने पढ़ा था माइनर आर्क में, मेजर आर्क में, ये सब चीज हमने पढ़ के रखा है दोस्तों। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि डेफिनेशन ऑफ माइनर आर्क के हिसाब से, definition of minor arc, minor arc का डेफिनेशन के हिसाब से हम लोग बोल सकते हैं कि जो आर्क होता है, जो दिख रहा है आपको ये एओबी, ये जो आर्क है ना एओबी, इसके ही रेफरेंस में जो एंगल होता है उसका जो डिग्री होगा वो आर्क का सेम होता है। तो अगर इसका मेजरमेंट अगर आप देखोगे, देखो ध्यान से, इसका अगर आप मेजरमेंट देखोगे, ध्यान से देखना, इसका जो मेजरमेंट देखोगे तो ये मेजरमेंट हमें पता है एंगल एओबी का, अभी अभी निकाला मैंने 60 डिग्री, तो इसका अगर 60 डिग्री है तो ये जो एबी जो आर्क है ना उसका भी कितना होगा, 60 ही डिग्री होगा। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं क्लियरली, क्लियरली क्या बोल सकते हैं कि ये measurement of arc AB is equal to angle AOB. तो देयरफॉर मेजरमेंट ऑफ आर्क जो एबी का वैल्यू आएगा, ठीक है, यहां पे अगर मैं बात करूं, एक सेकेंड, देखो ध्यान से, मेजरमेंट ऑफ आर्क जो ए बी का जो वैल्यू आएगा वो कितना आएगा, ए ओ बी के बराबर कितना है 60 डिग्री, तो डायरेक्टली आ गया हमारा value 60 degree. This is your answer number third, ये आ गया आपका third answer, this one arc A B का आंसर आ गया, करेक्ट है, सिंपल था, क्लियर है। अब देखो चौथा एग्जांपल क्या बोल रहा है, एसीबी निकालो। एसीबी किधर दिख रहा है आपको, एसीबी किधर दिख रहा है, this is A, this is C, sorry this is A, this is C and ये पूरा घूम के आएगा यहाँ पे बी, ठीक है। इस ये पूरे आर का वैल्यू निकालना है, मतलब एक समझ लो मेजर आर्क का वैल्यू निकालना है। तो एसीबी का वैल्यू निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा बताओ, फोर्थ वन मुझे क्या निकालना है, measurement of arc A C B निकालना है। मुझे एक बात बताओ, ये पूरे का वैल्यू निकालना है, इतना ए बी का वैल्यू अभी अभी आपने निकाला 60 डिग्री, ये पूरा कितना होता है 360। तो मेरे को अगर एसीबी का वैल्यू निकालना है मतलब मुझे क्या करना पड़ेगा, एसीबी निकालने के लिए 360 माइनस मेजरमेंट ऑफ आर्क जो ए ये है ए बी, उसको माइनस कर देना होगा। समझ में आ रहा है, ये टोटल 360 है, ये वैल्यू निकालना है, मतलब इस 360 में से सिर्फ इतने को माइनस कर दो तो इसका वैल्यू आ जाएगा। तो 360 माइनस आर्क ए बी जो अभी अभी निकाला है 60, तो आ गया आपका आंसर। तो measurement of arc A C B जो आपको वैल्यू चाहिए था उसका वैल्यू आ गया, 360 में से 60 माइनस किया तो 300 degree. This is your final answer. आ गया फोर्थ का आंसर। देखो कितना आसान था, आसान था, लेकिन फिर भी ऐसे टाइप के एग्जाम्पल जब एग्जाम में पूछे जाते हैं तो बच्चे नहीं कर पाते। क्यों? क्योंकि एक ही क्वेश्चन के अंदर चार चार एग्जाम्पल पूछे हुए हैं, तो जनरली 3 से 4 मार्क्स का एग्जाम्पल ये पूछा जाता है आपके बोर्ड एग्जाम में। तो अच्छी तरीके से इसको प्रैक्टिस करना, क्योंकि ऐसे एग्जाम्पल्स को चाहिए होता है प्रैक्टिस। हमने तो आपको पूरा कॉन्सेप्चुअल नॉलेज बता दिया है, ऑलरेडी कंसेप्ट बता दिया है, फिर ये एग्जांपल भी सॉल्व करा रहे हैं तो आपको समझ में आ गया होगा। लेकिन अगर आप ये एग्जांपल सिर्फ देख रहे हो, वीडियो देखने के बाद जब आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि एग्जैक्टली वो लिखना कैसे। तो उस चीज के लिए आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। और अगेन मैं बार बार बोलता हूं कि जब भी आप हमारे वीडियोस देखते हो या फिर किसी भी व्यक्ति का वीडियोस देख रहे हो, कॉन्सेप्चुअल नॉलेज क्लियर कर रहे हो, पढ़ाई कर रहे हो स्कूल में जाके, वो क्लियर कर लिया, उसके बाद आने के बाद प्रैक्टिस जरूर से करो। उस एग्जाम्पल, उस, अ, पर्टिकुलर कैटेगरी के टॉपिक का एक एक एग्जाम्पल एटलीस्ट प्रैक्टिस करो। देखो कितना ईजी लगेगा आपको maths, maths very easy subject, ये ट्रस्ट करके देखो, समझ के देखो, बहुत इजी लगेगा। चलो सेकंड क्वेश्चन पे जाते हैं। क्या बोल रहा है दूसरा क्वेश्चन, देखो ध्यान से। एक फिगर है साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का, देख के ही लग रहा है साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल मैंने आपको एक्सप्लेन किया हुआ है क्या होता है क्या नहीं होता है, प्रॉपर्टीज पूरा बताया हुआ है। इसमें बोल के रखा है कि पीक्यू और आरक्यू, ये जो पी कहां गया पीक्यू और ये जो आरक्यू जो है वो कॉन्ग्रुएंट है ऑब्वियसली, ठीक है, दिख भी रहा है कॉन्ग्रुएंट है। एंगल पीएसआर जो है 110 डिग्री है, पीएसआर जो वैल्यू है ये क्लियरली बोल के रखा है कि ये जो पीएसआर का जो वैल्यू है ये 110 डिग्री उन्होंने दे रखा है, ठीक है, चलो मान लिया। हमें बोल रहा है कि पीक्यूआर का सबसे पहले निकालो, पीक्यूआर किधर है, पीक्यूआर, इसका वैल्यू निकालना है, चलो बारी बारी से निकालेंगे। नंबर वन, ठीक है, पीक्यूआर का जो वैल्यू है वो हम लोग क्या करते हैं, निकालते हैं। तो सबसे पहले अगर मुझे पीक्यूआर निकालना है, मुझे एक बात बताओ कि मुझे एक चीज पता है कि जो क्वाड्रिलेटरल जो है मेरा ये पीक्यूआरएस, ये क्या है, एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। तो मैं क्या बोल सकता हूं कि दिस क्वाड्रिलेटरल जिसका नाम है PQRS is a साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल, जो कि ऑलरेडी क्वेश्चन में बोल के रखा है, quadrilateral is a quadric, uh, cyclic quadrilateral. अब साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल होने से क्या होता है दोस्तों कि मेरा जो पीएसआर और पीक्यूआर है, मतलब ये जो पीएसआर है और ये जो पीक्यूआर है, यहां पे मैं क्या बोल सकता हूं कि ये दोनों को अगर मैं प्लस करूंगा तो मेरा 180 होता है। ये एंगल पीएसआर दिख रहा है आपको, angle PSR plus this angle, angle PQR is equal to 180 degree होगा। और ऐसा क्यों होगा मुझे बताओ, क्योंकि यार आपने एक चीज पढ़ा हुआ है साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल जब मैंने पढ़ाया था तो हमने आपको एक चीज बेहतरीन तरीके से पढ़ाई हुई है कि opposite angles in a cyclic quadrilateral are supplementary, पढ़ाया था तो लिखो इसको, opposite angles are supplementary. Supplementary मतलब क्या होता है कि प्लस करके 180 आना चाहिए, तो ये अपोजिट, इसके अपोजिट ये, ये दोनों एक दूसरे से क्या होंगे, प्लस करके 180 होंगे, सप्लीमेंट्री होंगे। तो एंगल पीएसआर का वैल्यू दिए रखा है 110 डिग्री, प्लस एंगल पीक्यूआर का वैल्यू हमें निकालना है, 180 हो जाएगा इसके बराबर। तो angle PQR is equal to what, 180 minus 110 कर लो तो आपका आंसर आ गया। तो angle PQR will be equal to what, 180 में से 110 गया कितना, 70 डिग्री आ गया आंसर। देखो 70 डिग्री एंगल पीक्यूआर, पहले का क्वेश्चन का आंसर आ गया। पहला क्वेश्चन पीक्यूआर का वैल्यू पूछा था, निकाल लिया आसानी से, बेहतरीन तरीके से, इजी तरीके से। चलो अब अगले क्वेश्चन पे जाते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया है यहाँ पे, देखो ध्यान से, क्या है, एंगल पीक्यूआर निकालना है। किधर दिख रहा है आपको, सॉरी आर्क पीक्यूआर निकालना है, माफ करना, ये वाला जो आर्क है, this is arc P, this is Q and this is R, ये वैल्यू आपको निकालना है, आर्क पीक्यूआर का वैल्यू निकालना है। तो मुझे एक बात बताओ, अगर आप ध्यान से देख पा रहे होंगे यहां पे, ठीक है, ये जो पीएसआर जो दिख रहा है ना, ये जो पीएसआर है, मतलब ये जो मेरा एंगल है, या फिर मैं आर्क बोलूं, यहां पे देख पा रहे हो आप एंगल जो पीएसआर है, कहां पे लिखूं, यहीं पे लिखता हूं, चलो सेकंड वन यहीं पे लिखता हूं, जगह कम पड़ेगा नहीं तो। एंगल जो मेरा पीएसआर है, देखो यहाँ पे ये जो एंगल पीएसआर है, ये किसके वजह से आर्क बन रहा होगा, that is inscribe angle, that is half of, हम लोग क्या बोल सकते हैं कि एंगल जो पीएसआर जो है मेरा वो हाफ हो जाएगा किसका, measurement of arc this one, क्या नाम है आर्क का, पीक्यूआर। समझ में आ रहा है जो हमने इंस्क्राइब एंगल थ्योरम पढ़ा था, जो हमने इंस्क्राइब एंगल थ्योरम पढ़ा था दोस्तों, रीजन लिखो यहां पे, इंस्क्राइब्ड एंगल, और ये थ्योरम का शॉर्टकट टीएचएम लिख दिया मैंने। इंस्क्राइब एंगल थ्योरम जो पढ़ा था उसमें हमको एक चीज पता है कि जब भी कोई आर्क होता है उसके रेफरेंस में जो भी एंगल बनता है, दिख रहा है आपको, उसके ही रेफरेंस पे, ये जो आर्क के रेफरेंस पे जो भी एंगल बनता है तो उसका एंगल और उस आर्क का जो मेजरमेंट होता है उसमें एक क्या होता है, हाफ ऑफ होता है, मतलब that is inscribe angle theorem के हिसाब से वो जो एंगल है that is angle is equal to half of this arc, ठीक है। तो ये हम लोग बोल सकते हैं कि ये जो एंगल है वो हाफ है इस आर्क का, ठीक है। ये एंगल कितना 110 डिग्री है और ये आर्क हमें कैलकुलेट करना है पीक्यूआर, ठीक है। तो इसका मतलब क्लियरली हम लोग क्या बोल सकते हैं आगे के स्टेप्स में, आगे के स्टेप्स में कहां लिखूं, यहां पे लिखता हूं, देखो ध्यान से देखो।
देखो ध्यान से, यहाँ पे लिख सकता हूं मैं, तो मेरा जो एंगल पी एस आर, इसका वैल्यू मुझे पता है ना, देखो यहाँ पे ये जो angle P S R is equal to half of P Q R है, तो ये एंगल पी एस आर का वैल्यू मुझे पता है, ठीक है, एंगल पी एस आर का वैल्यू पता है 110 डिग्री, तो यहाँ पे लिखो 110 degree is equal to half of measurement of arc P Q R, और पी क्यू आर का आर का वैल्यू हमें चाहिए तो टू मल्टीप्लाई बाय दिस करना पड़ेगा, तो वन ये टू उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, टू मल्टीप्लाई बाय 110 यानी 220 हो जाएगा। समझ में आ रहा है? तो 220 will be equal to what, measurement of arc P Q R. आ गया आंसर। यही हम लोग को निकालना था सेकंड क्वेश्चन, आर्क पी क्यू आर का वैल्यू निकालना था, तो आर्क पी क्यू आर का वैल्यू हम लोग लिख सकते हैं, देयरफॉर आर्क पी क्यू आर का वैल्यू आ गया 220 degree. This is your final answer. किसका आ गया? ये सेकंड क्वेश्चन का आ गया। समझा? समझा ये चीज? आप देखो थर्ड वन, समझा ये चीज? बहुत सिंपल था। अब तीसरा क्या बोल रहा है, आर क्यू आर निकालो। क्यू आर किधर दिख रहा है आपको? क्यू आर किधर दिख रहा है? देखो ध्यान से, ये है क्यू, ये है आर, सिर्फ इतना वैल्यू दिख रहा है आपको, ये है क्यू, ये आर, सिर्फ इसका हमको वैल्यू निकालना है। तो मुझे एक बताओ कि आर्क क्यू आर का वैल्यू आप कैसे निकाल सकते हो, थोड़ा सा ध्यान लगाना पड़ेगा आपको आर क्यू आर का वैल्यू निकालने के लिए, ठीक है। तो हमें एक चीज क्या करना पड़ेगा, हम लोग इसमें क्या कर सकते हैं, ट्रायंगल का कुछ सिस्टम कर सकते हैं। ट्रायंगल मतलब ये जो ट्रायंगल दिया है ना, इसका यूज करके हम लोग कुछ इसमें वैल्यू लगा सकते हैं। मुझे एक बात बताओ कि अगर मैं जो मेरा ये जो वैल्यू है क्यू, ये पी आर, इसका एंगल मुझे पता नहीं है, इसका जो एंगल है वो मुझे नहीं पता है, तो मैं क्या करता हूं ना, ये जो आर एंगल है और ये जो पी एंगल है, मैं इसको मान लेता हूं एक्स, तो ये भी हो जाएगा एक्स। अब मुझे बताओ कि ये दोनों एक्स क्यों होगा, क्योंकि ये है आइसोसेलेस ट्रायंगल। क्यों आइसोसेलेस है? क्योंकि क्वेश्चन में बोल के रखा है कि ये जो साइड पी क्यू है और ये जो साइड पी आर है, ये क्या है, सेम है। और जब कोई भी ट्रायंगल के अंदर ये ट्रायंगल दिख रहा है, ये ट्रायंगल का नाम पहले रखो, इधर पे लिख सकता हूं मैं, ऐसा लिख सकता हूं, क्या लिख सकता हूं, देखो ध्यान से, थोड़ा सा लॉजिक का खेल है, बाकी कुछ नहीं है दोस्तों। हम लोग क्या बोल सकते हैं कि ये जो ट्रायंगल है जिसका नाम है ट्रायंगल पी क्यू आर, ये दिख रहा है आपको, ये ट्रायंगल पी क्यू आर में पी क्यू और क्यू आर जो है, पी क्यू जो है वो क्यू आर के बराबर है, तो देयरफॉर ये जो ट्रायंगल है ये क्या है, आइसोसेलेस है, आइसोसेलेस ट्रायंगल है। तो देयरफॉर मैं क्या बोल सकता हूं, let this angle that is angle QPR, let angle QPR will be equal to this that is PRQ, that is angle PRQ, इसको मैंने मान लिया x। ये दोनों एंगल को क्या मान लिया मैंने, x मान लिया, इसको भी x मान लिया, इसको भी x मान लिया। अब देखो ध्यान से, अब मैं क्या कर सकता हूं, ये दोनों को x मान लिया तो मुझे पता है कि ये तीनों एंगल को अगर मैं प्लस करूंगा तो 180 आएगा। तो मेरे को एक चीज पता है कि अगर मैं मेरा जो ट्रायंगल है जिसका नाम है angle PQR plus angle QPR plus angle PRQ, ये तीनों को प्लस करूंगा तो प्लस करके 180 आएगा, बिकॉज वी नो दैट कि कोई भी ट्रायंगल के अंदर अगर तीनों एंगल को प्लस किया जाए तो 180 आता है, ठीक है। तो ये PQR का वैल्यू मुझे पता है कि दोस्तों, ये PQR का अभी अभी हमने निकाला था, सबसे स्टार्टिंग में वही निकाला था। तो एंगल PQR का वैल्यू जो है वो कितना है दोस्तों, कितना है दोस्तों, PQR का वैल्यू 70 डिग्री, मतलब ये आपका 70 डिग्री है। एंगल QPR को और PRQ के दोनों को ही आपने x माना है, तो ये भी x, ये भी x is equal to 180 degree, ठीक है। देखो ध्यान से, तो ये हो जाएगा 70, यहां पे करो, ये हो जाएगा 70 plus two x is equal to one eighty degree, ठीक है। तो ये हो जाएगा वन एटी माइनस हो जाएगा, मतलब two x is equal to one eighty minus seventy, तो ये हो जाएगा two x is equal to एक सौ दस degree, therefore x will be equal to one one zero upon two, ठीक है। तो देयरफॉर आपका x का वैल्यू आएगा 55 डिग्री। तो आपका x का वैल्यू कितना आ गया, 55 डिग्री आ गया। मतलब ये जो वैल्यू दिख रहा है आपको x का वैल्यू वो कितना आ गया, 55 डिग्री आ गया। अब आपने x का वैल्यू 55 डिग्री निकाल लिया, ठीक है। तो हमको एक चीज पता है कि ये दोनों एंगल आ गए 55 55 डिग्री। उसके बाद आप क्या कर सकते हो, उसके बाद आप एक चीज कर सकते हो कि जो मेरा एंगल QPR जो दिख रहा है आपको, दिस QPR, ये जो आर्क है ना, ये हमने क्यों निकाला मैं आपको रीजन बताता हूं। हमको चाहिए इस आर्क का वैल्यू, ये वाले इतने आर्क का वैल्यू चाहिए, और ये एंगल सबटेंड कर रहा है इस वाले का, ये जो आर्क है इस वाले का कर रहा है। तो अगर आपको ये एंगल पता है तो इसका हाफ होएगा ये आर्क। तो मैं क्या बोल सकता हूं, मैं क्या बोल सकता हूं कि मेरा, मेरा जो एंगल QPR है, ये जो एंगल QPR मतलब ये जो एंगल होगा ये हाफ होगा इस आर्क का, that will be equal to half of measurement of arc. क्या नाम है इस आर्क का, that is R Q या फिर QR बोल लो, ठीक है। अब मुझे QR का वैल्यू निकालना है ना, क्वेश्चन तो पूछा है हमको QR का वैल्यू निकालना है, तो लेकिन ये QPR का तो वैल्यू पता चल गया 55 है, तो देयरफॉर मैं बोलूंगा 55 is equal to one by two of measurement of arc QR। तो हमारा QR निकल जाएगा टू मल्टीप्लाई 55, ओके एक नया स्लाइड ले रहा हूं, तो हमारा देयरफॉर QR का वैल्यू आ गया, तो QR का वैल्यू कितना आ जाएगा, आर QR का वैल्यू, ठीक है, क्या लिखोगे, तो देयरफॉर आर्क QR जो है इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, क्या था हमारा, क्या हो जाएगा, QR का वैल्यू क्या हो जाएगा, टू मल्टीप्लाई बाय 55, तो लिखो यहां पे that is two multiply by 55 degree. तो देयरफॉर मेजरमेंट ऑफ आर्क जो QR है ये हमने निकाल लिया कितना, 110 डिग्री। ये आ गया आपका तीसरे क्वेश्चन का भी आंसर। कितना सिंपल तरीके से आ गया, आ गया तीसरा आंसर। देखो यही पूछा था आपको QR का वैल्यू आ गया। अब ये चौथा देखो क्या क्वेश्चन पूछा है, measurement of angle PRQ। PRQ किधर दिख रहा है आपको, this is P, this is R Q। तो ये जो एंगल है यही PRQ है, तो ये आपने ऑलरेडी निकाला है क्योंकि इसको ही आपने x माना था और x का वैल्यू 55 आ गया है। तो डायरेक्टली मैं क्या बोल सकता हूं कि मेजरमेंट ऑफ एंगल, ये चौथा है हमारा, ठीक है, चौथा। डायरेक्टली मैं क्या बोल सकता हूं कि मेजरमेंट ऑफ जो एंगल है PRQ, इसको आपने x माना था, तो therefore measurement of angle PRQ का वैल्यू आ गया 55 डिग्री, जो ऑलरेडी आपने कैलकुलेट किया है। This is your final answer. आ गया आंसर 55 डिग्री, तो this is your final answer. ये हो गया हमारा सेकंड क्वेश्चन भी पूरा, उसके चारों के चारों एग्जाम्पल जो पूछे थे क्वेश्चन नंबर टू का, चारों के चारों जो पूछे थे वो हमने बेहतरीन तरीके से निकाल लिया, इतना आसानी से कैलकुलेट कर लिया। करेक्ट है, सिंपल है, मजा आ रहा है कि नहीं मजा आ रहा है? देखो यही है दसवीं, असली दसवीं यही है दोस्तों। बच्चों वाला एग्जाम्पल नहीं आ सकते एग्जाम में, आते हैं लेकिन ऐसे भी एग्जाम्पल्स आते हैं और ऐसे एग्जाम्पल्स को अगर आप सॉल्व कर पाओगे तो ही आपको फुल मार्क्स मिलेंगे मैथ्स में। जो 99, 98 लाने का टारगेट है ना मैथ्स में 100 में से, वो इसी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करके आएंगे। और ऐसे क्वेश्चंस को मत छोड़ना, भले ही हार्ड लगे क्यों ना, लेकिन यार देखो कितना ईजी होता है, हर एक का एक कंसेप्ट होता है, वो कंसेप्ट आपको पता है, बस सॉल्व करते जाना, आंसर निकलेगा दोस्तों। समझ में आ रहा है, करेक्ट है, मजा आ रहा है कि नहीं? चलो अब जाते हैं तीसरे एग्जाम्पल की तरफ। हो गया अब जाते हैं थर्ड एग्जांपल। देखो क्या बोल रहा है, एक क्वाड्रिलेटरल दिया हुआ है, M P R N is a cyclic, मतलब क्लियरली बोल के रखा है कि एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है। तो अगर आपको कंफ्यूजन है तो आप डायग्राम ड्रॉ कर लो इस प्रकार से। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल कैसा होता है, इस प्रकार से होता है, ठीक है। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल क्या नाम है, एम आर पी एन, जिसमें आपको एंगल आर देके रखा है। एंगल आर कितना है यहाँ पे देखो, ये वाला जो एंगल है, एंगल आर जो है वो दे रखा है five x minus thirteen degree, ठीक है। उसके बाद एंगल एन दे रखा है उन्होंने four x plus four degree. देखो बहुत सिंपल एग्जांपल है, हमें पूछा है कि एंगल आर जो एंगल एन है ना, इसका वैल्यू निकालो। बहुत सिंपल है, कैसे निकालोगे, कैसे निकालोगे? मुझे एक चीज पता है दोस्तों कि अपोजिट एंगल जो होते हैं वो सप्लीमेंट्री होते हैं। तो मैं क्या बोल सकता हूं, अब मैं क्या बोल सकता हूं कि एंगल आर जो है this angle plus angle N जो होगा this angle is equal to 180 degree होगा। रीजन, रीजन क्या है, दैट is, that is क्या बोल सकता हूं, opposite angles, opposite angle in cyclic quadrilateral, cyclic quadrilateral are supplementary. ये हमको रीजन पता है ना, ये हमने बहुत बार पढ़ चुके हैं, आर सप्लीमेंट्री। तो सप्लीमेंट्री मतलब ये एंगल और इसके अपोजिट वाला एंगल दोनों प्लस करके 180। एंगल आर का वैल्यू दिया हुआ है फाइव एक्स माइनस थर्टीन, बीच में है प्लस लिख दिया। एंगल एन का वैल्यू दिया हुआ है four x plus four, and दोनों को मिला के हो जाएंगे 180 डिग्री। समझ में आ रहा है? बस सॉल्व कर लो, आपका आंसर आ गया। कैसे देखो, ये five x plus four x हो गया nine x, minus thirteen plus four हो गया minus nine is equal to one eighty, ठीक है। तो nine x will be equal to one eighty, nine इधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा nine x is equal to one eighty nine. Next step, next step क्या हो जाएगा, nine x is equal to one eighty nine, therefore x will be equal to what, one eighty nine divide by nine, nine one जा नाइन, नाइन टू जा एटीन और नाइन वन जा नाइन। तो मतलब आपका आंसर आ गया x is equal to twenty one. Question क्या पूछा था आपको, एक्स नहीं पूछा था। ध्यान से देखना बच्चे, यहीं पे करके ना आंसर आ जाता है, करके छोड़ के आ जाते हैं, मार्क्स कट हो जाता है। गलती यही होती है लोगों की, एक्स आ गया मतलब आंसर आ गया। नहीं, आपको पूछा है कि एंगल आर और एंगल एन निकालो। तो एंगल आर क्या है, देखो एंगल आर जो है वो है आपका फाइव एक्स माइनस थर्टीन। तो फाइव एक्स माइनस थर्टीन मतलब फाइव एक्स का वैल्यू ट्वेंटी वन है, तो five multiply by twenty one minus thirteen, ठीक है। अब करो, आपका आंसर आएगा angle R will be equal to what, twenty one five जा वन जीरो फाइव माइनस थर्टीन कितना होता है, नाइनटी टू, ठीक है। तो आपका आंसर आ गया एंगल आर का, एंगल आर का वैल्यू आ गया 92 डिग्री। उसी प्रकार एंगल एन निकाल लो। एंगल एन के लिए क्या है, angle N is equal to four x plus four, तो फोर एक्स प्लस फोर यानी कि फोर मल्टीप्लाई बाय एक्स है आपका ट्वेंटी वन प्लस फोर, तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, four multiply by twenty one is eighty four plus four is eighty eight, तो आपका आंसर आ गया एंगल एन का 88 डिग्री। तो ये आपका दोनों आ गया, that is angle R also angle N also, यही आपको कैलकुलेट करना था।
करेक्ट है, आया कि नहीं कितना सिंपल तरीके से। तो देखो ऐसे एग्जांपल्स तो फेवरेट होते हैं, आते ही आते दो मार्क्स के लिए। देखो कितना सिंपल तरीके से सॉल्व किया, विद इन टू मिनट्स के अंदर आपका आंसर आ जाएगा, दो मार्क्स आपको देके जाएगा। करेक्ट है, समझ में आ रहा है? चलो फिर आज के लिए, आज के लिए नहीं, चलो एक और एग्जांपल कराऊंगा। ये तीसरा एग्जांपल था, एक और कराता हूं, चलो एक और लास्ट लास्ट लास्ट, ठीक है, एक और कराता हूं फिर स्टॉप करेंगे, ठीक है। ये हो गया तीसरा एग्जांपल, समझ में आ गया, देख लो अच्छी तरीके से। अब एक चौथा एग्जांपल है, इसको हम लोग देखते हैं ये क्या है, समझो इसको, ये एग्जाम्पल क्या है, इसको हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। थोड़ा सा ध्यान देना, क्या बोल के रखा है कि एक फिगर है मेरा, segment R S is a diameter, देख देख के लग रहा है सेगमेंट आर एस डायमीटर है, सेंटर ओ है, पॉइंट टी यहां पे दिया हुआ है, ठीक है। Exterior of the circle, prove that angle RTS is a acute angle. RTS मतलब आपको बताना है, कैसे बताओगे कि यहाँ पे एक्चुअली आपको क्या करना पड़ेगा, ये ये जो आर पॉइंट है, ये एस पॉइंट है, आर को टी के साथ कनेक्ट करो, स्केल ले लेता हूं मैं, आर को टी के साथ कनेक्ट किया, टी को एस के साथ कनेक्ट किया, ठीक है, समझा ये चीज। तो मुझे प्रूफ करना है कि ये जो एंगल आर टी एस है, ये जो एंगल आएगा ना, ये एक्यूट एंगल आएगा, ऐसा प्रूफ करना है। बहुत सिंपल है, कर सकते हैं। कैसे करेंगे थोड़ा सा ध्यान दो, थोड़ा सा आपको ध्यान देना है कि सबसे पहले आपको दिया हुआ है कि जो मेरा सेगमेंट है, कौन सा वाला, ये आर एस जो है ये डायमीटर है, सेगमेंट आर एस is diameter बोल के रखा है कि सेगमेंट आर एस जो है मेरा डायमीटर है। तो इसके हिसाब से मैं क्या बोल सकता हूं कि जो मेरा एंगल है, एंगल are, ठीक है, ये जो आपको दिख रहा है दैट इज एंगल आर जो है ना, ये क्या है, क्या करना पड़ेगा, तो बिल्कुल आप अच्छी तरीके से ध्यान देना, अच्छी तरीके से ध्यान देना। देखो यहां पे अब एक चीज और मैं कर सकता हूं, क्या कर सकता हूं कि ये जो पॉइंट है ना एस का, देखो क्या कर सकता हूं, रेड कलर लेता हूं सबसे पहले, रुको, रेड कलर लिया, यहां पे मैं क्या करता हूं, ये एस से लेके ये जो पार्ट दिख रहा है आपको, एक कंस्ट्रक्शन करता हूं एस से लेके ना ये पॉइंट जो दिख रहा है इसको यहां पे एक लाइन खींचता हूं, जिससे हम लोग को एक्चुअल में क्या मिलेगा, यहां पे एक पॉइंट मिलेगा और इस पॉइंट का नाम मैं रखता हूं पी। समझ में आया ये पॉइंट कैसे आया? सर्कल पे टच हो रहा है ना ये लाइन जाके, तो ये एक पॉइंट आया, ये पॉइंट को मैंने एस से ज्वाइन किया, तो मैं यहां पे एक लिख सकता हूं क्या, कंस्ट्रक्शन में मैं कंस्ट्रक्ट कर रहा हूं, कंस्ट्रक्शन में क्या लिखूंगा मैं, draw point P with S, ठीक है। हमने क्या कर दिया, पीएस को ड्रॉ कर दिया। तो इसके हेल्प से क्या होगा, हमको क्या मिला कि मैं क्या बोल सकता हूं यहां पे कि जो एंगल आर, ये जो पी और एस है ना, ये जो एंगल बनेगा, मुझे एक बात बताओ ये कितने का बनेगा, ये जो एंगल बन रहा होगा वो कितना होगा, दैट इज ऑब्वियसली 90 डिग्री। तो मैं क्या बोल सकता हूं कि यहां पे जो एंगल आर पी एस होगा वो 90 डिग्री होगा। और रीजन सिंपल है कि एंगल आर आरपीएस 90 डिग्री क्यों होगा, क्योंकि मेरा जो एंगल है इंस्क्राइब हो रहा है in semi circle, semi circle नहीं है, दिख रहा है आपको, ये जो एंगल इंस्क्राइब हो रहा है ये सेमी सर्कल में इंस्क्राइब हो रहा है और ऑब्वियसली आपको देख के भी लग रहा है कि वो 90 डिग्री होगा। तो एंगल आरपीएस जो है वो कितना हो गया, 90 डिग्री हो गया, ठीक है। अब मेरा जो एंगल आरपीएस जो दिख रहा है आपको, ये क्या है, मेरा एंगल आरपीएस जो है ये मेरा एक्सटीरियर है। देखो ध्यान से देखो, एंगल आरपीएस जो है is exterior किससे एक्सटीरियर? अगर आप ध्यान से देखोगे ये P जो है, ये T जो है और S, ये जो एंगल दिख रहा है आपको कौन सा वाला, ये P, ये TS, इससे कंपेयर करोगे तो RPS मेरा है एक्सटीरियर है, तो angle RPS is exterior angle to angle PTS। PTS से क्या है मेरा एक्सटीरियर हो गया। तो मैं क्या बोल सकता हूं दोस्तों इसके हिसाब से कि जो मेरा एंगल आरपीएस जो होगा वो बड़ा होगा ना, क्योंकि ये आरपीएस जो है वो एक्सटीरियर है ना, RPS is the exterior angle of triangle PTS। ये जो ट्रायंगल मेरा जो है पीटीएस नाम का, ये जो पीटीएस नाम का जो ट्रायंगल है, इसके कंपैरिजन में मेरा आरपीएस जो है, ये पीटीएस के कंपैरिजन में आरपीएस जो है वो एक्सटीरियर है, बाहर है। तो मैं क्या बोल सकता हूं कि जो मेरा एंगल होगा, क्या कौन सा एंगल होगा, आरपीएस जो एंगल होगा वो ऑब्वियसली क्या होगा दोस्तों, एंगल मेरा RPS is obviously is greater than किस एंगल से, एंगल पीटीएस से। तो एंगल पीटीएस से क्या होगा, बड़ा होगा, करेक्ट है, ठीक है ना। क्यों, रीजन क्या होता है, क्योंकि जो एक्सटीरियर एंगल जो होता है दोस्तों, ये आपने पढ़ा हुआ है कि जब भी हम लोग बात करेंगे कि ये जो एक्सटीरियर एंगल जब होता है, exterior angle is always greater than, is always greater than the remote interior angle, is greater than, यहां पे पूरा लिखता हूं, is greater than remote interior angle. ये हमने पढ़ा हुआ है ऑलरेडी कि एंगल जो आरपीएस जो होगा, ये जो एंगल दिख रहा है ये वाला, इसके कंपैरिजन में क्या था, बड़ा होगा, that is nothing but वो क्या होगा, एक्सटीरियर एंगल जो भी होगा वो ग्रेटर होगा रिमोट इंटीरियर एंगल से। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि जो मेरा आरपीएस है ये क्या है, एक्चुअल में 90 डिग्री है, तो RPS is 90 degree, therefore 90 degree is greater than angle PTS। ये ऐसा होगा कि जो मेरा आरपीएस 90 डिग्री है, it is greater than PTS। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि देयरफॉर ये जो एंगल मेरा पीटीएस जो होगा वो छोटा होगा ना, इज लेस देन 90 डिग्री। मैं बोल सकता हूं कि ये जो पीटीएस जो होगा, ये एंगल ही निकालना है ना, 90 से छोटा होगा, तो कोई भी चीज 90 से जब छोटा हो जाए तो वो क्या होता है दोस्तों, बताओ बताओ, आ गया ना आंसर। ये पीटीएस 90 से छोटा है, मतलब ये जो एंगल पीटीएस जो बन रहा है 90 से छोटा है, तो ऑब्वियसली हम लोग बोल सकते हैं कि कोई भी एंगल 90 से छोटा होता है तो मतलब क्या होता है, एक्यूट एंगल होता है। तो देयरफॉर हम लोग बोल सकते हैं कि एंगल जो पीटीएस है इज एन एक्यूट एंगल। क्या है ये, इज एन एक्यूट एंगल। ये क्या है दोस्तों, is an acute angle. PTS मेरा एक्यूट एंगल है, तो मुझे एक बात बताओ, ये जो पीटीएस एक्यूट एंगल है तो इसी पे है ना, इसी लाइन पे है ना ये आर, तो आरटीएस भी जो होगा, देयरफॉर एंगल मेरा जो होगा आरटीएस जो होगा is also less than 90 degree होगा। क्योंकि अगर मुझे एक बात बताओ कि ये जो पीटीएस है, ये जो एंगल है पीटीएस, ये एंगल 90 से छोटा है, तो आरटीएस भी 90 से छोटा होगा। क्यों? क्योंकि ये एक ही लाइन में है, आर पी और टी जो है वो एक ही लाइन में है, करेक्ट है। तो देयरफॉर मैं बोल सकता हूं कि जो एंगल मेरा आरटीएस है is also an acute angle, क्योंकि एंगल, एंगल आरटीएस 90 से छोटा है तो आरटीएस भी एक्यूट एंगल हो सकता है ना, और यही चीज तो हमें प्रूफ करना था, हेंस प्रूफ।
यही चीज हमें प्रूफ करना था ना दोस्तों, हेंस प्रूफ। समझ में आया? देखो angle R T S is an acute angle बताना है, तो हमने बता दिया कि angle R T S is also an acute angle, और ये चीज हमें प्रूफ करके दिखाना था। ठीक, ठीक है, क्लियर है, समझ में आ गया, क्लियर है? तो देखो ऐसे ही होते हैं एग्जांपल्स, बेहतरीन तरीके से हमने सॉल्व कर दिया है, कितना आसानी से हमने ये चीज आपको बता दिया। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर 4 यहां पे कंप्लीट। क्लियर है, समझ में आ गया? अब यहां पे हम आज का लेक्चर स्टॉप करेंगे क्योंकि बहुत बड़ा लेक्चर हम बनाते नहीं, जैसे कि आप जानते हैं। तो हम क्या करेंगे, इसको एक, एक और लेक्चर रिकॉर्ड करेंगे जिसमें आपको क्वेश्चन नंबर 5 जो भी आगे के एग्जांपल्स है इस प्रैक्टिस सेट के, तो प्रैक्टिस सेट पूरा कंप्लीट करा देंगे। तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके जरूर से बता देना, और वीडियो अगर पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, मेहनत हमारी अच्छी लग रही है तो प्लीज वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट होता है शेयर करना। बहुत सारे लोगों को पता नहीं है कि JR Tutorials पे 6 से लेकर 12वीं तक के वीडियोस बेहतरीन तरीके से आते हैं, आप पढ़ाई कर सकते हो, टॉप कर सकते हो। तो प्लीज शेयर करते रहना, अपने दोस्तों को इन्फॉर्म करते रहना। और अगर फर्स्ट टाइम आए हो हमारे चैनल पे, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है यार, तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और 1 मिलियन काफी नजदीक है, अगर आप प्यार सपोर्ट दिखाओगे तो डेफिनेटली हम 1 मिलियन का जो माइलस्टोन है हमारे लिए, जो सबसे बड़ा सपना है मेरा, वो मैं पूरा कर सकूंगा। तो please subscribe our channel and साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर देना। ठीक है गाइस, तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.